नमस्कार दोस्तों मैं विजय आज आपके साथ फिर से जुड़ गया हूँ एक और आरो की नई वीडियो को लेकर और इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे 1.2 मीटर क्यूब का आरो इंस्टोल होता है ये लगबग सारा ही इंस्टोल हो चुका है और कैसे कैसे वर जो पानी को फीड करेंगे DMF की तरव DMF होता है डूल मीडिया फिल्टर यह सामने जो खड़ा है यह है डूल मीडिया फिल्टर इसके अंदर ग्रेवल पैवल होते हैं जिसके थुरू पानी पास होता है और पानी में से मिट्टी वगएरा हड़ जाती है यहां पर आप इतना फिलो हमारा चल रहा है उस टाइम यहां डेख सकते हैं कि जितने का हमने प्लांत लाँ लगाए यह नहीं आ रहा है और आपको खड़ो पानी आता जाता ड्रेन होना सब कुछ होता है यह जायतर हमारा फिल्टर पे लगाया जाता है यह आपके सामने आ गया है एक वाल अपना जिससे हम पानी को कंट्रोल करेंगे कुछ इस पॉइंट खाली छोड़े हुए इन्होंने अभी लगा देंगे बाद में यहां पर दो अपने बैक फिल्टर आ गए हैं जिसके तुरूप पानी पास होगे थोड़ी मिटी रह जाती है उसे भी रोक देते हैं यहां पर अपना हाई प्रेसर पंप है जिसकी लाइन आगे इसमें बाद में जाके जुड़ जाएगी अभी पूरी जुड़ी नहीं है अभी हमारे जो काम कर रहे हैं इस पर यहां से आप आगे देख सकते हैं यह देखिए यह लाइन अपनी प्रेसर पंप में जोड़ दिया एक तरफ आप समझ रहूंगे कि एक तरफ इसमें लगाय जहां से feed करते हैं उदर pressure नहीं होता और दूसरे तरब बहुत ज़्यादा pressure होता है pipe फटना जाए इस वज़ा से उसमें SS का pipe लगाते हैं आप देख सकते हैं या सामने से मैं आपको थोड़ा दूरी से दिखा देता हूँ किस तरीके से इन्होंने connection किया हुआ है जब यह आरोप पूरा बन के तयार हो जाएगा तम मैं इसके लिए एक और dedicated वीडियो बना दूँगा आपके लिए अगर आपको यह वीडियो अच्छी लग रही है तो चैनल को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक और शेर करें यहां पर देखिए आप किस तरीके से इमने पॉर्ट छोड़े हुए है यह फीड का पॉर्ट है यहां से पानी फीड होगा हमारा और दूस तरफ से परमेट निगलेगा परमेट पीच वाज सेंटर से निगलेगा चाहिए आप दूस तरफ से नकाले हैं चाहिए